गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो आइए आज हम लोग बात करते हैं electric potential के बारे में और इसके रिलेटेड टर्मिनोलॉजीज के बारे में भी। पहले शुरुआत करते हैं डेफिनेशन से। पहले तो मीनिंग समझते हैं पोटेंशियल का, कि पोटेंशियल का मतलब क्या होता है। पोटेंशियल का मतलब होता है क्षमता। आप किसी काम को कितना कर पाते हैं उसे कहते हैं क्षमता। तो यहाँ electric potential का मतलब है कि एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इन्फिनिटी किसी भी पॉइंट पी तक लाने में किया गया काम ही electric potential है। तो आइए एक बार डेफिनेशन भी पढ़ते हैं। Work done, work done by bringing a unit positive charge from infinity to at any point P against electrostatic force without any acceleration is called electric potential. It is represented by V and it is a scalar quantity. पहली बात तो यह है कि आप इन्फिनिटी से किसी भी टेस्ट चार्ज को या यूनिट पॉजिटिव चार्ज को किसी भी पॉइंट पी तक लाने में जो आप काम करते हैं उसे हम वर्क कहते हैं। और चूँकि वर्क स्केलर क्वांटिटी होता है इसलिए यहाँ पे पोटेंशियल जो है वो भी एक स्केलर क्वांटिटी है। अब यहाँ पे एक चीज़ें आती है कि भाई विदाउट एनी एक्सेलरेशन क्यों होता है। अगर हम विदाउट एनी एक्सेलरेशन नहीं बोले तो क्या होगा। देखिए, जब आप वर्क कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि वर्क कितना होगा उसी को हम लोग पोटेंशियल बोलेंगे, तो वर्क कितना होने के लिए आपके पास एग्जैक्ट वैल्यू होनी चाहिए और एग्जैक्ट वैल्यू होने के लिए उसमें यूनिफॉर्म रेट से चेंज होना चाहिए उसका पोजीशन। अगर यूनिफॉर्म रेट से पोजीशन चेंज हो रहा है तो एक कांस्टेंट वेलोसिटी से जाएगा, अगर कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ जा रहा है तो एक्सेलरेशन जीरो होगा। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि विदाउट एनी एक्सेलरेशन, ठीक है। तो आपको यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई। बहुत सिंपल तरीका है। Electric potential का मतलब होता है work done from unit positive charge from infinity to at any point P without any acceleration against electrostatic force and, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसमें मैथमेटिकली टर्म में। मैथमेटिकली टर्म में अगर हम बात करें तो ये होता है वर्क डन अपॉन में चार्ज। वर्क डन का मतलब अगेंस्ट, अगेंस्ट इलेक्ट्रिक फोर्स, मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, एंड चार्ज जो है वो यहाँ पे टेस्ट चार्ज है, ठीक है। तो यहाँ पे चीज़ हमें क्लियर समझ में आ रही है कि भाई पोटेंशियल का मतलब जो है वो वर्क डन अपॉन में चार्ज है। अब हम इसमें बात करते हैं यूनिट के बारे में। अगर हम यहाँ पे यूनिट के बारे में बात करें तो सबसे पहले चीज़ें हम बात करेंगे SI unit and CGS unit. Unit में अगर हम देखें तो दो तरह के यूनिट होते हैं, कौन-कौन से? एसआई यूनिट और सीजीएस यूनिट। एसआई यूनिट में अगर हम देखें तो वो होता है वर्क डन का होता है जूल, जिसको हम लोग जे से रिप्रेजेंट करते हैं, और चार्ज का होता है कूलम।
जिसे हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं। और जूल का जो सीजीएस में बात करें तो वो होता है अर्ग, और कूलम का अगर हम सीजीएस में बात करें वो होता है स्टेट कूलम और ईएसयू। अगर मैं यहाँ पे और बात करूँ तो यहाँ पे बोल सकता हूँ कि one volt is equal to one joule upon में वन कूलम। और अगर मैं एसआई में सीजीएस में बात करूँ तो ये होगा वन स्टेट वोल्ट, स्टेट वोल्ट जिसे हम वन अर्ग अपॉन में वन ईएसयू भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ ये चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर है, आप इसे लिखकर याद कर लीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं अपन derivation of electric potential due to point charges. देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम एक चार्ज ले लेते हैं, ध्यान से समझते हैं क्या है ये। चार्ज लिया कैपिटल क्यू। अब मैंने डेफिनेशन में देखिए हमने क्या बात करा था, डेफिनेशन बात कर रहा था कि work done by bringing a unit positive charge from infinity to at any point P. तो यहाँ पे इसको अंडरलाइन कर लीजिए, from infinity to any point P तक का अंडरलाइन कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है अभी। तो अगर हम यहाँ से देखें तो इस पॉइंट पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि एक इन्फिनिटी टर्म है, यहाँ पे हमने इन्फिनिटी ले लिया है और इन्फिनिटी पे हमने एक क्यू नॉट चार्ज को ले लिया है। अब इस क्यू नॉट चार्ज को हम इन्फिनिटी से लेकर किसी भी पॉइंट पी तक ला के रख देंगे। वो पॉइंट पी यहाँ पे डिसाइड कर लिया हमने कि वो पी जो है वो आर दूरी पे है यहाँ पे, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इन्फिनिटी से क्या करना है, इन्फिनिटी से एक क्यू नॉट चार्ज को लेना है और यहाँ तक ला के रखना है। लेकिन इस क्यू नॉट चार्ज को जब ला रहे हैं तो हमें दो कंडीशन अप्लाई करना है, क्या, without any acceleration, without any acceleration and against electric field. तो निश्चित तौर पे यह है जब हम इसे इस साइड लेकर आएँगे तो अगेंस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड ही वर्क कर रहे होंगे। क्यों? क्योंकि इसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड तो इस डायरेक्शन में होगा। अगर आप यहाँ पर देखें तो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, देखिए आप यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन तो यही होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है, इधर से इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है ये, और ये रहा इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, ठीक है। तो आप यहाँ से एक क्यू नॉट चार्ज को लेकर आ रहे हैं और वो इन्फिनिटी पे। तो मान लीजिए कि किसी भी समय इस क्यू नॉट चार्ज को आप यहाँ पे लाके रखें, यहाँ से लाकर आपने यहाँ पे रखा, अब यहाँ से धीरे धीरे किस साइड लेके आ रहे हैं, पी तक लेके आ रहे हैं। तो मान लीजिए किसी भी पॉइंट बी तक आप लेकर आए, जो डिस्प्लेसमेंट जो तय करा वो है डी एक्स। ए से बी तक ले जाने में आप क्या डिस्टेंस तय कर रहे हैं, डी एक्स। तो मान लेते हैं कि ए तक की जो दूरी है एक्स का, वो कितना, क्यू से ए तक की दूरी कितना ले लेते हैं, एक्स ले लेते हैं। और अब आप ए से बी तक गए डी एक्स पे, फिर बी से कोई और टर्म होगा सी तक तो वो डी एक्स लाएँगे, सी से एक और टर्म होगा डी तक तो वो डी एक्स लेकर आएँगे, फिर डी से पी तक लेके आएँगे तो डी एक्स तक लेके आएँगे। समझ पा रहे हैं? दोबारा एक बार देखते हैं, आपको क्या टास्क दिया था कि एक क्यू नॉट चार्ज को यहाँ से लेकर यहाँ तक लाके रखना है और वो कैसे मूव करना है, D X D X D X D X D X move करना है। तो मान लीजिए किसी भी पॉइंट ए पर हमने अभी से दूरी मान लिया कि वो एक्स है, अब हम इसको डी एक्स मूव कराएँ तो बी तक पहुंचेंगे, फिर नाउ फिर डी एक्स मूव करेंगे तो सी, फिर डी एक्स मूव करेंगे तो डी तक, फिर डी एक्स मूव करेंगे तो पी तक पहुंचेंगे। तो इस तरह से हम पी तक पहुँच जाएँगे। तो हमें उसको कैलकुलेट करना है वर्क का।
तो अभी मेरा पूरा फोकस ये रहा कि हम जब ए पर थे उस वक्त, जब हम ए पर थे उस वक्त क्यू वाला चार्ज कितना फोर्स लगा रहा होगा, क्योंकि हमें वर्क कैलकुलेट करना, वर्क के लिए हमें जरूरी है एफ डॉट डी एक्स वाला, तो एफ हमें जरूरी है। तो हम मान लेते हैं किसी भी पॉइंट जब ए पर थे तो उस वक्त ये वाला जो चार्ज है, ये वाला जो चार्ज है इस ए पे कितना फोर्स लगा रहा होगा, मतलब क्यू नॉट तो यही था, तो कितना फोर्स लगा रहा होगा। अब इस फोर्स के लिए हम वैल्यू लिखते हैं, फोर्स के लिए वैल्यू क्या लिखेंगे बताइए। यहाँ पे फोर्स के लिए लिखेंगे के क्यू नॉट क्यू अपॉन में एक्स स्क्वायर, राइट, कूलम्स का फॉर्मूला है सिंपल सा, तो उसको हमने अप्लाई करा, भाई फोर्स तो यही होगा। अब यहाँ पर देखते हैं, अब जो ए से बी तक पहुंचे वो डिस्प्लेसमेंट कितना तय किए, डी एक्स, तो नाउ डिस्प्लेसमेंट जो है वो कितना है, डी एक्स। तो यहाँ पे क्या बनेगा, वर्क अगर निकालेंगे, स्मॉल वर्क डन है ना, क्योंकि हम स्मॉल फोर्स की बात, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पे वर्क जो लेंगे वो क्या लेंगे, स्मॉल वर्क डन। तो स्मॉल वर्क डन को हम लोग क्या लिखेंगे, D W. Small work done is equal to F dot D X, right, यही फॉर्मूला आएंगे। तो एफ की वैल्यू क्या लिखेंगे, K Q naught Q upon में X square dot D X, clear है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे इसको, डॉट डी एक्स। अब डॉट को हटाएंगे तो क्या देंगे, एक टर्म देंगे जिसको लिखेंगे K Q Q naught, sorry K Q Q upon में एक्स स्क्वायर डी एक्स यहाँ पे लिखे और यहाँ पे लिखेंगे कॉस 180 डिग्री। ये कॉस 180 डिग्री क्यों आया, इसको थोड़ा सा पीछे जाके समझते हैं। देखिए अगर हम यहाँ पे बात करें कि इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो फोर्स इस चार्ज पे किधर लाएगा, इस साइड, यही तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स है। लेकिन एक्सटर्नल एजेंट के द्वारा हम इस पे फोर्स किधर लगा रहे हैं, एक्सटर्नल एजेंट के द्वारा हम फोर्स किधर लगा रहे हैं, इस साइड लगा रहे हैं। तो इनके बीच में जो एंगल बनेगा वो कितने का बनेगा, 180 डिग्री का, है ना, क्योंकि हम तो अपोजिट डायरेक्शन में लेके आ रहे हैं। तो ये एंगल बना यहाँ पे 180 डिग्री, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि इसकी जो वैल्यू बनेगी वो क्या बनेगा। तो लिखते हैं हम यहाँ पे minus K Q naught Q upon में एक्स स्क्वायर और डी एक्स। माइनस क्यों आया समझ में आया, कॉस 180 की जो वैल्यू होगी वो माइनस वन होगा, तो ये डी डब्ल्यू की वैल्यू हो गई। अब डी डब्ल्यू की वैल्यू आने के बाद क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, है ना। पूरी टर्म को हम लोग क्या में रखेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे। क्यों इंटीग्रेशन करेंगे, क्योंकि ये टर्म तो हमें तभी तो पूरा निकाल पाएंगे कि हम इंटीग्रेशन नहीं करेंगे तो, तो हमें ये पूरा इंटीग्रेशन करना होगा। चलिए ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर डब्ल्यू तक, और इसमें जो लिमिट लिखेंगे वो डी एक्स का रखेंगे। तो माइनस इन्फिनिटी से लेकर आर पोजीशन तक हमें जोड़ना है, that integration का मतलब हो गया जोड़ना, Q Q naught X upon में, अ, एक्स स्क्वायर और यहाँ पर रहा डी एक्स, ठीक है। अब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे तो कांस्टेंट टर्म को हमने बाहर रख दिया है, Q naught Q इंटीग्रेशन जो है वो हैगा one upon x square d x, क्योंकि एक्स जो है वो वेरिएबल है, हर बार एक्स कम होता जा रहा है, ठीक है ना। ओके, तो ये माइनस साइन को भी हम यहाँ पे इनपुट ले लेते हैं, माइनस के क्यू के क्यू नॉट क्यू। अब यहाँ पे जो इंटीग्रेट करेंगे तो वो इंटीग्रेशन आएगा माइनस वन अपॉन एक्स, ठीक है। Upper limit minus of lower limit यहाँ पे लिख लेते हैं और यहाँ पे भी लिख लेते हैं आर इन्फिनिटी। तो अब हम यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या आएगा, माइनस के, ये प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्यू नॉट क्यू अपॉन में आर। मैंने यहाँ पे ना एक स्टेप जंप कर गया, upper limit minus of lower limit मैंने डायरेक्ट कर लिया तो वो सीधा आंसर आ गया वन अपॉन आर. तो हमने यहाँ पे इसको लिख लिया, तो that is the value of W. लेकिन हमें डब्ल्यू नहीं निकालना था, फाइनली हम तो डब्ल्यू निकाले, लेकिन हमें फाइनल जो निकालना वो है तो पोटेंशियल। पोटेंशियल क्या होगा, वर्क अपॉन में चार्ज। वर्क कितना है, के क्यू नॉट क्यू अपॉन में आर अपॉन में क्यू नॉट. तो that Q naught Q naught cancel हुआ, तो ये जो वैल्यू आया वो क्या आया, के क्यू अपॉन में आर स्क्वायर, के क्यू अपॉन में आर, सॉरी वी की वैल्यू आई के क्यू अपॉन में आर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, किसी भी पॉइंट चार्जेस के लिए जो वैल्यू होगा आर डिस्टेंस के दूरी पे electric potential की, वो फॉर्मूला निकल कर आएगा के क्यू अपॉन में आर, ठीक है। तो ये इसका डेरिवेशन था जो कि बहुत आसान डेरिवेशन है।